Hello friends, smart work YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जब भी आप Driving Licence या Learning Licence के लिए अप्लाई कर देते हैं तो फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर पर एप्लीकेशन नंबर आ जाता है या पीडीएफ भी डाउनलोड कर लेते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अगर वे आपके पास से एप्लीकेशन नंबर खो जाए तो आप कैसे पता करेंगे कि आपका Learning Licence का एप्लीकेशन नंबर क्या है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आप अपने एप्लीकेशन नंबर को कैसे सर्च कर सकते हैं। इसे आप अपने मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और कंप्यूटर किसी से भी कर सकते हैं। वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे ऑप्शन आ जाने के बाद आप यहाँ से डेस्कटॉप साइट कर लेंगे। क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाने के बाद आप यहाँ सर्च बार में सर्च करेंगे परिवहन सेवा। उसके बाद आप यहाँ एंटर प्रेस करेंगे। पेज रिलोड हो जाने के बाद फ्रेंड्स आपको सबसे पहले यहाँ पर लिंक दिया हुआ है होम परिवहन सेवा मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जाना होगा ऑनलाइन सर्विसेज पर और आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है Driving Licence रिलेटेड सर्विस, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ नीचे आएंगे, online service in this portal are available only for the state listed below. Friends यहाँ पे आपकी स्टेट लिस्ट दी हुई है, आपका जो भी स्टेट है आप यहाँ से उसे सिलेक्ट कर लेंगे या आप अपने स्टेट को यहाँ पर भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक पॉपअप मैसेज शो होगा जिस पर लिखा होगा कॉन्टैक्टलेस लाइसेंस सर्विस। या तो आप इसे यहाँ से स्किप कर सकते हैं या आप कैंसिल भी कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे आना होगा अदर्स में। अदर्स में आने के बाद आपको यहाँ पर थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है फाइंड एप्लीकेशन नंबर, इस पर आप क्लिक करेंगे। Search criteria for getting the application details, select state. Friends जो भी आपका स्टेट है आप यहाँ पर उसे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर दिया हुआ है सिलेक्ट स्टेट कोड, यहाँ पे आपका जो भी स्टेट कोड है आप यहाँ पर उसे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सिलेक्ट आरटीओ, यहाँ से आप अपना आरटीओ सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ पे आप अपना फर्स्ट नेम डाल लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर मिडिल नेम दिया हुआ है। फ्रेंड्स अगर आपका कोई मिडिल नेम है तो आप यहाँ से अपना मिडिल नेम को डाल लेंगे। फ्रेंड्स जो भी आपका सरनेम है आप यहाँ पर उसे डाल लेंगे।
फ्रेंड्स, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ उसे डाल लेंगे। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर डाल लेंगे। फ्रेंड्स, जब भी आपने यहाँ पर एप्लीकेशन फाइल की होगी, आपने मोबाइल नंबर डाला होगा, सेम वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डाल लेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चर कोड दिया हुआ है, आप इस कैप्चर कोड को यहाँ पर डाल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको कैप्चर कोड समझ नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से रिफ्रेश पर भी क्लिक करके इस कैप्चर कोड को चेंज कर सकते हैं। कैप्चर कोड डालने के बाद आप यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। प्रोसेसिंग हो जाने के बाद आप यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दिया हुआ है गेट डिटेल्स, इस पर आप क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, जो भी आपने अपना मोबाइल नंबर डाला था आपका उस पर ओटीपी जाएगा, आप उस ओटीपी को यहाँ पर डाल लेंगे। अगर आपका ओटीपी नहीं जा रहा है तो आप यहाँ से उसे रीसेंड पर भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास ओटीपी आ गया है तो मैं यहाँ पर ओटीपी डाल लेता हूँ। ओटीपी डालने के बाद आप यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। पेज रिलोड हो जाने के बाद फ्रेंड्स आपका एप्लीकेशन status इस तरीके से आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपका एप्लीकेशन नंबर लिखा होगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी होगी और यहाँ पे आपका नाम है, आपका एप्लीकेशन डेट है, आरटीओ की डिटेल्स दी हुई है और आपका फादर नेम है और नीचे आपकी फोटो भी दी है। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने एप्लीकेशन नंबर को सर्च कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस एप्लीकेशन को अपने पास सेव करके रखना चाहते हैं उसके लिए आप यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ से प्रिंट निकालना चाहते हैं, आपके पास प्रिंटर है, तो फ्रेंड्स यहाँ से क्लिक करके आप इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको अभी भी एप्लीकेशन सर्च करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप हमें कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन बताना चाहते हैं तो यहाँ पर साइड में हमने अपनी मेल आईडी दी हुई है, आप इस पर मेल करके हमें पर्सनली बात बता सकते हैं। मिलते हैं एक ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।